Hello everyone, welcome to Mission for Perfect Study channel. मैं अंकित पांडे और इस वीडियो में हम बात करेंगे 4 से लेकर 7 मई 2020 तक के बहुत ही इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चंस को। तो आप इस वीडियो को बहुत ही ध्यान से देखें और अंत तक देखें ताकि जो भी यहाँ पर क्वेश्चंस कवर किए जाएं और क्वेश्चन से संबंधित जो भी हम इंपॉर्टेंट फैक्ट्स यहाँ पर डिस्कस करें वो सारी चीज़ें आपको क्लियर हो सकें। और अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आती है तो आप इसे लाइक करें, अपने दोस्तों में भी इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि उनको भी बेनिफिट मिल सके। इसके अलावा अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel Mission for Perfect Study को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप इसे सब्सक्राइब कर लें और घंटी का आइकन जरूर दबाएं ताकि जो भी वीडियो अपलोड की जाए उसकी नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो सके। साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता दूं कि इस वीडियो में हम जो भी क्वेश्चंस कवर करेंगे उसकी पीडीएफ भी आपको मिल जाएगी, जिसका कि लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया जाएगा, जहां से आप फ्री में पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए बात करते हैं 4 से लेकर 7 मई 2020 तक के बहुत ही इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चंस को। यहाँ पर देखें जो प्रश्न है, अभी हाल ही में भारतीय नौसेना ने विदेशों से भारतीय नागरिकों को स्वदेश लाने के लिए किस ऑपरेशन की शुरुआत की है? विकल्प ए है ऑपरेशन समुद्र सेतु, बी है ऑपरेशन जल सेतु, सी है ऑपरेशन नभ सेतु और डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो विकल्प ए है ऑपरेशन समुद्र सेतु। एक बात आपको ध्यान रखना है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि भारतीय नौसेना दिवस कब मनाया जाता है, तो ये होता है 4 दिसंबर को। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है विकल्प ए है ऑपरेशन समुद्र सेतु। अभी हाल ही में कोविड नाइन्टीन वैश्विक महामारी के संकट पर चर्चा करने के लिए आयोजित गुट निरपेक्ष आंदोलन यानी नाम नॉन अलाइन मूवमेंट संपर्क समूह के ऑनलाइन शिखर सम्मेलन में भारत की ओर से किसने भाग लिया? विकल्प देखें, ए है रक्षा मंत्री श्री राजनाथ सिंह, बी है प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी, सी है गृह मंत्री श्री अमित शाह, डी है विदेश मंत्री श्री एस जयशंकर। तो इसका जो सही आंसर है वो विकल्प बी बिल्कुल सही है, प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए उन्होंने भाग लिया इसमें। और कुछ बातें आपको ध्यान रखनी हैं। पहली बात कि इस शिखर सम्मेलन का जो विषय था वो था यूनाइटेड अगेंस्ट कोविड नाइन्टीन, और ये जो ऑनलाइन शिखर सम्मेलन था इसमें गुट निरपेक्ष आंदोलन के वर्तमान अध्यक्ष और अजरबैजान गणराज्य के राष्ट्रपति महामहिम इल्हाम अलीयेव द्वारा आयोजित किया गया था। और इस सम्मेलन का जो उद्देश्य था वो ये था कि कोविड नाइन्टीन वैश्विक महामारी के खिलाफ लड़ाई में अंतर्राष्ट्रीय एकजुटता को बढ़ावा देना और वैश्विक महामारी से निपटने के लिए विभिन्न देशों और अंतर्राष्ट्रीय संगठनों के प्रयासों को गति देना था। ठीक है, और गुट निरपेक्ष आंदोलन की जो स्थापना हुई थी 1961 को हुई थी और इसका जो हेडक्वार्टर है वो है जकार्ता, इंडोनेशिया में। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का विकल्प भी बिल्कुल सही है, प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने। अभी हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने Ayush Kavach Covid mobile app launch किया है? विकल्प ए है राजस्थान, बी है उत्तराखंड, सी है उत्तर प्रदेश और डी है मध्य प्रदेश। तो मैं आपको बता दूँ कि इसका जो सही आंसर है वो विकल्प सी है। उत्तर प्रदेश के जो मुख्यमंत्री हैं उन्होंने Ayush Kavach Covid mobile app launch किया है और आप इसे इंस्टॉल कर सकते हैं गूगल प्ले स्टोर के माध्यम से। और इस ऐप में जो है आयुर्वेद में मौजूद जड़ी बूटियों और चिकित्सा पद्धति की जानकारी दी गई है, ताकि जो लोग हैं वो प्राकृतिक जड़ी बूटियों के प्रयोग से अपने शरीर की जो इम्यूनिटी है, इम्यून सिस्टम है, उसको बढ़ाकर रोगों को जो है परास्त कर सकें। ठीक है, जैसा कि आप जानते हैं कि देश में जो है कोविड नाइन्टीन संक्रमण के कारण जो है काफ़ी ज़्यादा लोग जो है इससे संक्रमित हैं और इसी को ध्यान में रखते हुए यूपी के जो मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ, उन्होंने Ayush Kavach Covid mobile app launch किया है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो है आयुर्वेदिक जो चिकित्सा पद्धति है उसको अपनाकर अपनी जो इम्यून सिस्टम है उसको बढ़ा सकें और कोविड नाइन्टीन की लड़ाई में जो है जीत सकें। ठीक है, तो विकल्प सी बिल्कुल सही है, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री। अभी हाल ही में जम्मू कश्मीर के किस फोटो पत्रकार को अगस्त 2019 में अनुच्छेद 370 के अधिकतर प्रावधान हटाए जाने के बाद क्षेत्र में जारी बंद के दौरान सराहनीय काम करने के लिए फीचर फोटोग्राफी श्रेणी में 2020 के पुलित्जर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? ठीक है, तो विकल्प देखें, ए है मुख्तार खान, बी है यासीन डार, सी है चन्नी आनंद और डी है उपरोक्त सभी। तो मैं आपको बता दूँ कि इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है विकल्प डी बिल्कुल सही है, उपरोक्त सभी, यानी तीनों लोगों को फीचर फोटोग्राफी श्रेणी में 2020 के पुलित्जर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। और ये जो पुरस्कार है वो न्यू न्यूयॉर्क वर्ल्ड के प्रकाशक जोसेफ पुलित्जर के स्मृति में 1917 से जो है अमेरिका के कोलंबिया विश्वविद्यालय द्वारा पत्रकारिता एवं साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है। ठीक है, ये बात भी आपको ध्यान रखनी है, तो विकल्प डी बिल्कुल सही होगा। अभी हाल ही में किस भारतीय मूल की अमेरिकी नागरिक को अमेरिकी राष्ट्रपति ने आर्थिक सहयोग और विकास संगठन यानी OECD जिसका फुल फॉर्म है organisation for economic cooperation and development में अपने दूत के पद के लिए नामित किया है? ठीक है, विकल्प देखिए, ए है मोनिशा घोष, बी है मनीषा सिंह, सी है गजाला हाशमी और डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वो विकल्प बी है, मनीषा सिंह। ठीक है, हर साल अंतर्राष्ट्रीय अग्निशमन दिवस किस दिन मनाया जाता है? ए है दो मई को, बी है तीन मई को, सी है चार मई को और डी है पाँच मई को। तो इसका जो सही आंसर है विकल्प सी है चार मई को। तो चार मई को प्रत्येक वर्ष अंतर्राष्ट्रीय अग्निशमन दिवस मनाया जाता है। प्रत्येक वर्ष विश्व अस्थमा दिवस यानी वर्ल्ड अस्थमा डे किस दिन मनाया जाता है? विकल्प ए है प्रत्येक वर्ष मई महीने के पहले सोमवार को, बी है प्रत्येक वर्ष मई महीने के पहले मंगलवार को, सी है प्रत्येक वर्ष मई महीने के पहले बुधवार को और डी है प्रत्येक वर्ष मई महीने के पहले गुरुवार को। ठीक है, तो इसका जो सही आंसर है वो विकल्प बी है, प्रत्येक वर्ष मई महीने के पहले मंगलवार को। और वर्ष 2020 में जो है ये मनाया गया पाँच मई को। ठीक है, पाँच मई को दिन मंगलवार था, पहला मई का पहला मंगलवार था पाँच मई, उसी दिन जो है विश्व अस्थमा दिवस मनाया गया। तो विकल्प बी बिल्कुल सही होगा। अभी हाल ही में रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन यानी डीआरडीओ ने कोरोना वायरस से अत्यधिक संक्रमण की आशंका वाले क्षेत्रों के लिए एक अल्ट्रावायलेट डिसइंफेक्शन टावर को विकसित किया है। इस उपकरण को नाम दिया गया है। ए है यूवी ब्लास्टर, बी है यूवी डिटेक्टर, सी है ए और बी दोनों और डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इस उपकरण को जो नाम दिया गया है वो है यूवी ब्लास्टर, अल्ट्रावायलेट ब्लास्टर। तो विकल्प ए बिल्कुल सही होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। यहाँ पर देखें, अभी हाल ही में अमेरिका के राष्ट्रपति ने भारतीय मूल के किस अमेरिकी को अंतर्राष्ट्रीय पुनर्निर्माण और विकास बैंक यानी आईबीआरडी, जिसका कि फुल फॉर्म है international bank for reconstruction and development, में जो है अमेरिका का प्रतिनिधित्व करने के लिए नामित किया है। विकल्प देखें, ए है अशोक माइकल पिंटो को, बी है सरिता कोमाती रेड्डी को, सी है मोनिशा मोनिशा घोष को और डी है उपरोक्त में से कोई नहीं।
तो इसका जो सही आंसर है वो विकल्प ए है, अशोक माइकल पिंटो को। और इनका जो कार्यकाल रहेगा वो दो वर्षों का है। और कुछ बातें आपको और ध्यान रखनी है कि आईबीआरडी विश्व बैंक समूह की एक ऋण प्रदान करने वाली अंतर्राष्ट्रीय संस्था है और इसकी स्थापना हुई थी 1944 में और इसका जो मुख्यालय है वो वॉशिंगटन डीसी में है। वर्ल्ड बैंक का भी जो मुख्यालय है वो भी वॉशिंगटन डीसी में है, ये भी आपको ध्यान रखना है। और आईबीआरडी जो है गरीबी उन्मूलन एवं विकास कार्यों हेतु मध्यम आय वाले विकासशील देशों को ऋण मुहैया कराता है। और अशोक माइकल पिंटो को जो है अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने वैकल्पिक कार्यकारी निदेशक सीईओ के पद के लिए नामित किया है। ठीक है, तो विकल्प ए बिल्कुल सही है। अभी हाल ही में यूनेस्को ने किसे विश्व प्रेस स्वतंत्रता पुरस्कार 2020 के लिए चुना है? विकल्प ए देखें महमूद अबू जीद को, बी है क्याओ सोयो और वा लोन को, सी है जिनेथ बेदोया लीमा को और डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। ठीक है, तो मैं आपको बता दूं कि यूनेस्को ने विश्व प्रेस स्वतंत्रता पुरस्कार 2020 के लिए कोलंबियाई खोजी पत्रकार जिनेथ बेदोया लीमा को जो है चुना है। ठीक है, तो विकल्प सी बिल्कुल सही होगा। और ये भी आपको ध्यान रखना है कि ये जो पुरस्कार है वो उन्नीस में गठित किया गया था और इसे जो है यूनेस्को विश्व प्रेस स्वतंत्रता पुरस्कार या गिलर्मो कैनो विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस पुरस्कार के के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि जो है इसकी जो स्थापना हुई थी वो कोलंबिया के पत्रकार गिलर्मो कैनो इज़मा इनके सम्मान में स्थापित किया गया था। ठीक है, तो विकल्प जो सी है जिनेथ बेदोया लीमा, ये बिल्कुल सही है। प्रत्येक वर्ष विश्व एथलेटिक्स दिवस किस दिन मनाया जाता है? विकल्प ए है चार मई को, बी है पाँच मई को, सी है छः मई को और डी है सात मई को। तो प्रत्येक वर्ष विश्व एथलेटिक्स दिवस मनाया जाता है सात मई को। और विश्व एथलेटिक्स दिवस जो है युवाओं के बीच खेलों को लोकप्रिय बनाने और स्कूलों और संस्थाओं में प्राथमिक खेलों के रूप में एथलेटिक्स को बढ़ावा देने और एथलेटिक्स के क्षेत्र में नई प्रतिभा और युवाओं को प्रोत्साहित करने के लिए जो है प्रत्येक वर्ष सात मई को विश्व एथलेटिक्स दिवस मनाया जाता है। ठीक है, तो ये बातें आपको ध्यान रखनी है। तो ये थे हमारे कुछ इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चंस जो कि चार मई से लेकर सात मई तक के बीच के थे। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। मिलते हैं अगले कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण करंट अफेयर क्वेश्चंस के साथ। तब तक के लिए thank you, have a great day. Hello everyone, welcome to.